अगर आपको लाइफ में कभी ऐसा मोड आ जाए कि आपको लगे कि आपकी लाइफ यहाँ पे खतम हो चुकी है अब आपको यहाँ पर देना चाहिए वह कोई भी सिच्वेशन और करियर वाइस हुआ या कोई काम करें जिसमें आप सक्सेस नहीं हो पा रहे हैं तो आज के इस वीडियो में इसी टॉपिक आपके साथ डिसकूस करने चाहिए हुँ कि हमें अपनी लाइफ में कभी भी कोई भी सिच्वेशन आ चाहिए गीबप नहीं करना चाहिए हमारे सुसाइटी की जो सबसे मेन सपोर्ट की पिलर होती है वह होती है हुमेंस और यह छू तो उसकी बात तो यही है कि जब हम हमें अपने लिए ही कुछ करने चाती है और उसमें हम सक्सेस नहीं हो पाती है तो सबसे पहले हम ही होती है जो गीबप कर जाती है अपनी लाइफ में चाहिए वो फिर कुछ भी हो गया अगर हमने कोई बिसनस स्टार्ट किया है उसमें हम success नहीं हो पा रहे हैं, career by success नहीं हो पा रहे हैं या हमारी कोई hobby है जो हमने start की है और उसमें हम success नहीं हो पा रहे हैं जो हमने सोचा है वो हमें मिलने ही पा रहा है तो हमी सबसे पहले give up कर जाती हैं फिर reason चाहे कुछ भी हो, access responsibility हो हमारे उपर, lack of support हो हम सोचते छोड़ो जाने तो इससे वैसे भी हमें क्या मिल रहा था और हम वहीं पर give up कर जाते हैं पर ऐसा नहीं है, आपने श्री हरिवेश श्राय बच्चन की ये कविता तो सुनी होगी कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है और इसके लिए मैं आपको दो best example देने जा रही हूँ सबसे पहला मेरा example है Mrs. Priyanka Chopra Jonas जो की बहुत ही famous actress है और इन्होंने अपना career जो है वो team age में start किया था जिसमें वो Miss World बनी उसके बाद उन्हें movie बिलना start हुई उसके बाद उन्हें Hollywood से भी offer आने लगे जिसके वज़े से उनको Mumbai to American travel करना पड़ता था क्योंकि दोनों तरफ उनका commitment होता था इतना करने के बाद उन्हें उन्होंने महापे भी give up नहीं किया वो अपने आपको self motivate करते रहती थी इंफेक्ट उन्होंने एक interview में ये भी कहा था कि उन्हें अप तो jet lag भी नहीं होता इतना travel उन्होंने अपने life में कर चुकी थी बट इसका उन्हें सबसे best reward क्या मिला पूरी दुनिया होने global icon के नाम से जानती है So I request you, मैं actually मैं आपको यही कहूंगी कि आप उनके interviews जाके देखे जब भी आप demotivate हो रहे है या आप चाहते कि अभी आपको यहाँ पर give up कर देना चाहिए तो आप YouTube पर जाए उनके interviews देखिए आप अपने आप में confidence फिल करेंगे और आप पापस से start कर देगे और मेरा second example है Steve Jobs जो कि college dropout थे हम सभी जानते हैं बट उन्होंने college में just for fun या उनकी जो interest होगी उसके पज़े से उन्होंने कैलिग्राफी सिखी जिसका फाइदा आज खुदी दुनिया उठा रही है आज जो हमारे windows में इतने सारे font है जिसका फाइदा हम सभी उठा रहे है वो safe and safe safe job का दिया हुआ है जो कि उन्होंने एक as a hobby सिखा था जिसका फाइदा उन्हें भी हुआ साथ ही साथ पुदी दुनिया का हुआ तो मैं बस आपसे यही कहूंगी कि आप कभी भी give up मत करिया अपने life में चाहे वो फिर कोई भी हो आपने कोई business start किया हुआ है जहां आपको आप वहाँ पे बंदी करना पड़ेगा आप नहीं कर सकते आगे तो कोई बात नहीं आप वहाँ पे आपका experience और आपका knowledge कहीं न कहीं तो यूटिलाइज हो ही जाएगा यह आप अपने mind में रख के चलिए तो मैं अपना video आप यहीं पे खतम करती हो और मैं आपसे रिक्विस्ट करती हूँ कि आप अपने life में कभी भी give up मत करिये जाएए आपको अगर mood थोड़ा सा स्कॉइल हो चुका है तो कहीं बाहर आउटिंग के ले जाए माइन फ्रेश करके आईए कुछ अच्छा अच्छा खाना खाईए जिसका लिंक आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा बट आप डटे रहिए आगे बढ़ते रहिए ताकि आपको आपकी life मिनिंग फुल लगे पसंद आता तो प्लीज इसे जल्दी से लाइक कीजे शेल कीजे अपने सारी फ्रेंड के साथ और थोड़ा मुझे भी मोटिवेट कीजे क्योंकि मैं भी बहुत बार डी मोटिवेट हो जाती हूँ बट मैं रिटर आती हूँ एक नए वीडियो के साथ सी यू नेक्स टाइम पी बाइ